नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल sangeeta's corner में। आज मैं लेके आई हूँ चावल और मूंग दाल से बनी हुई idli की रेसिपी फ्रेंड्स, जो कि बहुत ही साफ्ट, मुलायम और बहुत ही टेस्टी बनती है। ये देखिए, बिल्कुल रुई जैसी idli बनती है फ्रेंड्स, मुंह में जाते ही घुलने वाली। तो हमारे चैनल पे बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि उड़द दाल की जगह मूंग दाल यूज कर सकते हैं कि नहीं, या फिर मूंग दाल से अच्छी idli बनती है कि नहीं। तो उन्हीं के सवालों का जवाब देते हुए आज मैं ये मूंग दाल से बनी हुई idli की रेसिपी लेके आई हूँ फ्रेंड्स। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि मैंने सारे टिप्स एंड ट्रिक्स समझाएं जिससे कि परफेक्ट idli बनके तैयार होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा, जिससे मुझे भी पता चले कि आपको पसंद आया कि नहीं। तो चलिए बिना देरी के हुए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। idli बनाने के लिए सबसे पहले हमें दाल चावल को भिगोना होगा फ्रेंड्स। तो मैंने यहाँ पे एक बर्तन में तीन कप चावल लूँगी। ये नॉर्मल चावल है, जिसे कच्चा चावल या फिर अरवा चावल भी कहा जाता है हमारे बिहार झारखंड में। तो ये हमें तीन कप लेना है। idli राइस हो तो आप वो भी ले सकते हैं, लेकिन इससे भी बहुत ही अच्छी idli बनके तैयार हो जाती है। बस हमें ध्यान रखना है कि इसमें बॉइल्ड राइस या ब्राउन राइस या फिर बासमती चावल हमें नहीं लेना है। कोई भी नॉर्मल सा जो डेली यूज में हम लोग यूज करते हैं वो चावल ले सकते हैं। इसके साथ ही हम लेंगे यहाँ पे एक कप धुली हुई मूंग की दाल बिना छिलके वाली, और इसको हम लोग एक साथ ही भिगोएंगे, बिल्कुल कोई फॉर्मेलिटीज़ नहीं करनी है अलग-अलग धोने या फिर भिगोने की। तो इसे हम लोग सबसे पहले दो से तीन बार अच्छे साफ पानी से धो लेते हैं, ताकि ऊपर का जो भी डस्ट हो वो ख़त्म हो जाए। उसके बाद एक छोटा चम्मच लेंगे मेथी दाना। मेथी दाना डालने से जो बैटर में खमीर बहुत अच्छा से उठता है, यानी फर्मेंटेशन बहुत अच्छा और जल्दी होता है। अब इसमें पानी डाल देंगे ऊपर से अच्छे से भर के। मेथी दाना ऊपर आ गए हों तो उसको थोड़ा सा नीचे कर दे ताकि वो भी अच्छे से भीग जाए। और इसको ढक के हम लोग कम से कम छः सात घंटे के लिए रख देंगे ताकि दाल चावल अच्छे से फूल जाए। आप पूरी रात भी इसे छोड़ सकते हैं। और यहाँ पे देखिए छः से सात घंटे के बाद दाल चावल बहुत अच्छे से भीग गए हैं। अब इसका हमें बनाना है बैटर। तो दाल चावल की idli में फ्रेंड्स प्रोसेस थोड़ा सा लंबा होता है इसको भिगाने का और फर्मेंटेशन का, लेकिन बहुत ही परफेक्ट idli बनती है और बहुत ही हेल्दी idli बनती है। फर्मेंट किया हुआ कोई भी रेसिपीज हमारे बॉडी के लिए बहुत ही हेल्दी होती है। तो अब इस दाल चावल को हमें मिक्सी के जार में डाल लेना है, लेकिन पानी बहुत ज़्यादा नहीं लेना है। जो एक्स्ट्रा पानी है उसको चम्मच से इस तरह गिरा के दाल चावल को हम लोग सिर्फ लेंगे और पीसने में जितना ज़रूरत लगेगा सिर्फ उतना ही पानी डाल के इसका फाइन बैटर बना के तैयार कर लेंगे। तो इतना दाल चावल को मैंने दो बार में पीस लिया था, क्योंकि मिक्सी का बड़ा वाला जार मैंने यहाँ पे लिया है। अब दाल चावल तो हमने पीस लिया है, लेकिन इसको रखने के सबसे बड़े टिप होते हैं कि इसको किस में रखें, कैसे बर्तन में रखें। और यहाँ बता दूँ कि ये जो दाल चावल का बैटर है बहुत ज़्यादा फाइन करने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ी सी दरदरी है तो भी चलेगी idli के लिए। यदि आप डोसा बना रहे हैं तो बिल्कुल फाइन कर सकते हैं। तो इस बैटर को हम ऐसे बर्तन में रखेंगे जिसका कि ढक्कन बिल्कुल एयर टाइट हो। ये मैं हर idli के वीडियो में बताती हूँ, बहुत ही बड़ा और अच्छा टिप है फ्रेंड्स। ऐसा आप फॉलो करेंगे तो आपकी idli हमेशा साफ्ट बनेगी। तो इस तरह का कोई का प्लास्टिक का आप कंटेनर ले सकते हैं जिसका ढक्कन एयर टाइट हो, या फिर इस तरह का कोई स्टील का कंटेनर ले सकते हैं जिसका ढक्कन अच्छे से बंद होता हो, लॉक होता हो। तो आप कोई भी कंटेनर, कोई भी डब्बा ले सकते हैं इस तरीके का। तो मैं यहाँ पे स्टील वाला डब्बे में बैटर को डाल के रखूँगी ताकि ये अच्छे से फर्मेंट हो सके, हवा बिल्कुल बाहर ना निकल सके। यदि आप सर्दियों में बना रहे हैं तो ये डब्बा ज़रूर यूज करें। यदि गर्मी में बना रहे हैं तो हो सकता है कि आप नॉर्मल सा ढक्कन भी ढकें तो फर्मेंट हो जाए, गर्मी बहुत ज़्यादा होती है इसलिए। तो यहाँ पे मैं सारे दाल चावल को पीस के इस कंटेनर में ले लेती हूँ और यहाँ पे मैं दिखा दूँ कि इस बैटर का कंसिस्टेंसी कैसा है। बहुत ज़्यादा पतला नहीं कीजिएगा क्योंकि यदि पतला हो जाएगा तो उसको गाढ़ा नहीं कर सकते हैं और यदि गाढ़ा रहेगा तो बाद में हम लोग पानी डाल के उसको एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए इसकी जो कंसिस्टेंसी वो बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ हमें पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बस ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा पानी यूज नहीं करना है हमने पीसने में, थोड़ा-थोड़ा पीसते जाएं और ज़रूरत के अनुसार से पानी डालते जाएं। तो ये बिल्कुल परफेक्ट है फ्रेंड्स। अब इसका ढक्कन बंद करके हम लोग कम से कम 10 से 12 घंटे के लिए इसको छोड़ देंगे। यदि गर्मी का दिन है तो 8 घंटे में भी फर्मेंट हो जाएगा और यदि बहुत ज़्यादा सर्दी है तो आपको 12 से 14 घंटे का भी टाइम लग जाएगा। लेकिन आप इस तरह से एयर टाइट कंटेनर लेते हैं तो बहुत ही अच्छा फर्मेंटेशन होता है। अब बर्तन ऐसा लेना है जिसमें स्पेस थोड़ा खाली रहना चाहिए बैटर डालने के बाद भी। तो यहाँ पे देखिए 1 इंच से ज़्यादा जगह खाली है, लेकिन फर्मेंट होने के बाद ये डब्बा पूरी तरह से भर जाएगा। और ऐसे ही हमें बर्तन लेना है जिसमें स्पेस खाली रह सके फर्मेंट होने के लिए। तो इसे हम छोड़ देते हैं फ्रेंड्स 10 से 12 घंटे के लिए। मैं पूरी रात छोड़ दी थी, रात 10 बजे मैंने इसमें डाला था और सुबह मैं 10 बजे idli बनाई थी। तो ये देखिए पूरे 12 घंटा के बाद मैं इसका फर्मेंटेशन दिखाती हूँ। ये देखिए पूरे तरीके से ये डब्बा फुल हो चुका है। ऊपर से जो ढक्कन था वो बहुत टाइट था, यदि ढीला होता तो शायद ऊपर से गिर भी जाता। और इस तरह का हमें फर्मेंटेशन चाहिए अच्छी और बिल्कुल साफ्ट idli बनाने के लिए। बहुत सारे लोग कहेंगे ये बैटर तो पूरी तरह से सड़ चुका है, तो हाँ ये बैटर सड़ता ही है, इसमें बैक्टीरिया आता है जो कि दही में होता है और ये बैक्टीरिया हमारे बॉडी के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है। तो अब इस बैटर को हमें ज़्यादा फेंटना मिलाना नहीं है, जितना बैटर हमें ज़रूरत है यानी जितना idli बनाना है उसको हम लोग निकाल लेंगे एक अलग से बॉल में और बाकी का बचा हुआ बैटर हम लोग एज it is fridge में रख सकते हैं 1 से 2 से 3 दिन के लिए। और जब चाहें तो आप इसे idli या डोसा बना सकते हैं। तो मुझे जितना चाहिए मैं उतना सेपरेट कर लेती हूँ एक अलग बर्तन में और बाकी का मैं फ्रिज में बंद करके रख देती हूँ। मेरे यहाँ जब भी idli बनता है तो नेक्स्ट डे डोसा ज़रूर बनता है, तो इसको मैं नेक्स्ट मॉर्निंग या फिर एक दिन के बाद इससे डोसा बना लूँगी। बहुत ही परफेक्ट और बहुत ही अच्छा डोसा बनता है। बस थोड़ा सा पानी डाल के बैटर को गीला करना होता है। और ये देखिए idli के लिए इसका जो कंसिस्टेंसी है वो बिल्कुल यहाँ पे परफेक्ट है, मैं बताती हूँ। उससे पहले इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच नमक और इसको बहुत ज़्यादा फेंटना नहीं है फ्रेंड्स, यानी कि इसके में जो एयर बबल्स बने हैं, जो फर्मेंट हुआ है, उसको ख़राब नहीं करना है। यही एयर बबल्स के कारण idli हमारी फूलती है और साफ्ट होती है। और इसका कंसिस्टेंसी देख लीजिए, ये बिल्कुल परफेक्ट है। ऐसे थक्के थक्के में गिरना चाहिए। यदि इससे ज़्यादा वाटरी कर देंगे, इसको गीला कर देंगे तो idli है जो कड़क बन जाती है, फूल नहीं पाती है। तो बिल्कुल ध्यान रखेंगे कंसिस्टेंसी का, इससे ज़्यादा गीला नहीं करेंगे। तो ये idli batter तैयार है। अब हम लोग इसके लिए idli कुकर भी तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे आज idli कढ़ाई ले रही हूँ। तो कढ़ाई में एक बड़ा गिलास पानी डालेंगे, पानी में बॉयल आने देते हैं हाई फ्लेम पे। तब तक idli प्लेट्स तैयार कर लेते हैं। तो एक से दो बूंद तेल डालेंगे, अच्छे से ग्रीस करेंगे और idli batter इसमें डाल के दोनों प्लेट्स को तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे एक बड़ा चम्मच मैं idli batter का डाल रही हूँ। यहाँ भी आप कंसिस्टेंसी को ध्यान से देख लें कि कितना गाढ़ा या फिर पतला है और स्पेस खाली रहने दें इस idli प्लेट्स में ताकि idli फूल सके, उसके लिए जगह होनी चाहिए। इस तरह से थोड़ा सा हिला के स्मूथ कर लेंगे और अब चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पानी में अच्छा से बॉईल आ गया है। idli प्लेट्स को सावधानी से इसमें रख देंगे और इसे हमें 10 से 12 मिनट के लिए कुक करना है। यदि सूजी का idli होता है वो 10 मिनट में कुक हो जाता है, लेकिन दाल चावल की idli में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगता है, तो 12 से 13-14 मिनट भी आपको लग सकते हैं। फ्लेम को लो टू मीडियम पे रखेंगे। जब तक idli बन रहा है हम लोग फटाफट चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक कटोरी ताज़ा नारियल, छोटे टुकड़ों में काट लिया ताकि पीसने में सुविधा हो। आप इसके छिलके को भी हटा के पीस सकते हैं। उसके साथ ही लेंगे यहाँ पे उसकी आधी क्वांटिटी में मूंगफली। तो यहाँ मैंने मूंगफली को रोस्ट करके उसके छिलके को हटा के ले लिया। आप छिलके सहित भी पीस सकते हैं, बस चटनी का कलर थोड़ा सा ब्राउन आएगा। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले लिया और यहाँ दो बड़े चम्मच जैसा इमली का पल्प ले लिया। इमली को आप गर्म पानी में भिगो के मैश करके उसके छिलके और दाने को अलग कर लें और पल्प को ऐसे छान के अलग कर लें। उसके साथ ही मैंने लिया यहाँ पे एक हरी मिर्च, थोड़ा सा अदरक, चार से पाँच लहसुन की कलियाँ। इन सारी चीज़ों को हम लोग डालेंगे मिक्सी के छोटे वाले जार में और इसका फाइन चटनी बना के तैयार कर लेंगे। लेकिन शुरू में सारे सूखे इंग्रेडिएंट डालेंगे और जो इमली का पल्प है या फिर पानी हम लोग उसको बाद में डालेंगे। पहले सूखा एक बार ग्राइंड करने से क्या होता है, इसमें जो भी मूंगफली और नारियल है वो बहुत अच्छे से ग्राइंड हो जाता है, पिस जाता है, जिससे हमारा चटनी बहुत स्मूथ बनके तैयार होता है। यदि आप शुरू में ही पानी या इमली का पल्प डाल देंगे तो जो नारियल के टुकड़े हैं वो एक आध रह जाते हैं या फिर अदरक के टुकड़े भी रह जाते हैं, अच्छे से कभी-कभी पीस नहीं पाते हैं। तो अब पानी डालेंगे और इसका फाइन पेस्ट बना के तैयार करेंगे। तो ये देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी और बहुत ही शानदार स्मूथ टेक्सचर वाली चटनी बनके तैयार है। यदि आपको इससे पतली चाहिए तो थोड़ा सा पानी डाल के इसके कंसिस्टेंसी को सेट कर सकते हैं, बट मेरे लिए ये परफेक्ट है। तो इसमें तड़का लगाते हैं तेल और सरसों और कड़ी पत्ता और लाल मिर्च का। तो ये तड़का भी हमारा लग गया है। idli सांभर और चटनी की एक साथ की रेसिपी चाहते हैं तो मेरे चैनल पे है, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा लिंक और आई बटन में भी मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। और यहाँ 12 से 13 मिनट के बाद idli भी बिल्कुल डन है फ्रेंड्स। चाकू डाल के आप देख लें, यदि गंदी आ रही है तो थोड़ा 1-2 मिनट और पका लें।
क्लीन आ रही है, यानी कि idli बिल्कुल पक चुकी है। अब देखिए दोनों प्लेट मैंने निकाल लिया है और जो नीचे प्लेट था वो थोड़ी सी गीली लग रही है और जो ऊपर था वो बिल्कुल सूखी लग रही है। तो जो नीचे वाली प्लेट होती है उसमें स्टीम यानी कि पानी ऊपर से आता है और वो गीला होते जाता है, लेकिन ऊपर वाला बिल्कुल ड्राई रहता है। उसके लिए क्या करेंगे ना, हम लोग एक एक चम्मच गर्म पानी डालेंगे जो कढ़ाई में स्टीमर में हमारा था। ऐसा करने से ये idli बहुत ही सॉफ्ट होती है और नहीं करेंगे तो idli दो से तीन मिनट के बाद काफ़ी सूख जाती है, प्लेट से निकालने में मुश्किल होता है और निकालने के बाद वो काफ़ी टाइट टाइट लगती है, यानी कि हार्ड हो जाती है। तो आप ये वाला टिप भी मैं हर वीडियो में बताती हूँ, तो आप ऐसा एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें और आपकी दोनों प्लेट्स की idli बहुत ही सॉफ्ट बनेगी और इस तरह से फटाफट निकल भी जाएगी। तो बड़े वाले चम्मच की हेल्प से, और चम्मच को भी आप idli निकालने से पहले गीला कर करके निकालें, उससे idli टूटती नहीं है, ख़राब नहीं होती है। और ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही साफ्ट, बहुत ही मुलायम और बिल्कुल वाइट वाइट idli बनके यहाँ पे तैयार हुई है। मूंग दाल डालने के बाद भी हमारी idli ना पीली पड़ी है और ना ही इसको देख के या फिर खा के अंदाज़ा लगा सकता है कि ये मूंग दाल की idli है, बल्कि उड़द दाल की नहीं है। तो ये देखिए हमारा idli सांभर और चटनी पूरा मील बन के तैयार हो गया। इसे आप लंच में, ब्रेकफास्ट में या फिर डिनर में बनाइए, परफेक्ट मील होता है, बहुत ही हेल्दी होता है, बिना तेल मसालों का ये बन के तैयार हो जाता है। जाते जाते मैं एक टिप और देना चाहूँगी कि जब हम लोग फर्स्ट बैच का idli बना लेते हैं तो उसके बाद idli प्लेट्स इस तरह से थोड़ा सा गंदा हो जाता है, idli का बैटर चिपक जाता है, तो दूसरी बार बनाने से पहले इसको ज़रूर साफ़ कर लें, नहीं तो दूसरी बार की idli आपकी और चिपक जाएगी और निकालने में दिक्कत होगी। तो आज की ये रेसिपी आपको पसंद आई हो फ्रेंड्स तो जाते जाते लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो SUBSCRIBE करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा इसी तरह की रेसिपीज़ देखने के लिए। तो फिर मिलते हैं नई और आसान रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।